अखिर कौन सी वो चीजे हैं जिनका सेवन सावन के महीने में करना मना होता है क्यों इन चीजों को खाने से किया जाता है मना हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन पर करेख ले हिंदु धर्म में सावन का महीना बहुत खास होता है इस महीने में भगवान शिव की बड़ी ही धूमधाम से पूजा की जाती है हर सोमवार भगवान शिव के लिए व्रत रखा जाता है मानता है कि सावन का महीना महादेव को अतियंत प्रिय है अगर महादेव के भक्त इस समय भक्ती पूर्वक उनकी पूजा करे तो महादेव जल्दी प्रसंद होते हैं और भक्तों की मुराद जल्दी पूरी करते हैं लेकिन सावन के महीने में कुछ चीजों को ना खाने के नियम शास्त्रों में बताए गए हैं और उन्ही चीजों में से एक है दूद और साग का सेवन धार्मिक रूप से मानेता है कि दूद महादेव को अतियन तिप्रिय है और इससे सावन भरुन का अभिशेक किया जाता है इसलिए दूद को सावन के महीने में नहीं पीना चाहिए वही साग ना खाने को लेकर कहा जाता है कि महादेव को प्रकर्ती अतियन तिप्रिय है सावन का महीना बारिश का महीना होता है और इस महीने में प्रकर्ती बेहत खुबसूरत नजर आती है ऐसे में पेड पौधों को कुई नुकसान नहीं पहुचना चाहिए साग भी पौधू का ही स्वरूप है इसले सावन भर इसे ना खाने की सलाह दी जाती है इस महीने में साग का सेवन नहीं करने की पीछे व्याज्यानिक कारण भी है सावन के महीने में बहुत बारिश होती है इस वज़े से खेतों में कीट, पतंगों और अनिकिस्म के कीडे मकोडों की संख्या काफी बढ़ जाती है और कई हानिकारक किस्म की घास फूस खेतों में उग जाती है ऐसे में जब हम साग को खेत से लाते हैं और बना कर उसका सेवन करते हैं तो हानिकारक तत्व हमारे पेट के भीतर चले जाते हैं, इससे हमारा पाचन तत्र खराब हो जाता है। सावन के महीने में गाय और भैस को जो चारा दिया जाता है उसमें खेट से आये हुए कई हानिकारक घास पूस मिले होते हैं ऐसे में गाय भैस चारे के सेवन के साथ साथ कई हानिकारक तत्वों को भी खा लेती है इस कारण उनके दूद के सेवन से वही हानिकारक तत्व हमारे भीतर भी पहुंच जाते हैं जिसके चलते हमारे बिमार होने की संभावना बढ़ जाती है तो इस सावन के महीने में आप भी दूद और साख का सेवन ना करें और भगवान शिव की पूजा अर्चना करके उनकी क्रपा पाएं भगवान शिव आपकी हर मनुकामना पूर्ण कर चर्ण किर के घका सेवने के मनुकामना जियामें अर्चना करें degrees में आपकी हиях जाती हैक वह उनकी है करना करना करेंदद, करो दो पूाभवाना कर देक हमारे चाहता डिवात हैं embarrassment झाल झाल